तो यह आगे हैं संजेब भीया के दैवले कचालू वाले 35 साल पुरानी शौप है इनकी कचालू मैंने बहुत कम देखे हैं दैवले के इंदर डालते हुए गरम मसाले तैयार है सारी पुराइन दिल्ली है महंगे मसाले है अच्छा ऐसा भी होता है दोस्तों इस वक्त में हूं दर्या गंज में दर्या गंज में मुझे दिग गए संजे हलवाई जी और भाईसा 35 साल से यहां पर दैवले खिला रहे हैं और अंकल जी आ है मेरे साथ एक अंकल जी इसा पूछा कब से खा रहे तैंकल जी आप इनकी है बाई संज़ी मुचे नहीं आई दे रखा रहे हैं नहीं आप पुरी की मिध्टू को बना हुआ चारा इनकी इन्के बना हुआ शाई पनीर शायर नहीं मिलें आपको ये गारंटी है हैं संजा भाई आप ने काम शुरू किया थी अपके पिता जी ने रही हांगे आपके पिट जी ने शुरू करता हैं तो अगे इंपर ऑफ पापा दे उमारे ममी देवाद प्सकारा कहा हैं कि टो सर्थने कहाँ हैं कि आप सर ने काया है कि सबसे बढ़ आग था देएं क्या बै मिलते हैं रहां यां यांप विधी शोटे सी घाँ जब बड़िया कहां ना रहते तरीभी समिय कि cut कियां दोर बीजिनीन है बहुत है निए ऑद गाले आपने कितने के दिबल्लेगा यहां पर साथ रुपे के तो यह निज बता रहे हैं आज कितने के देनल बैद चार गुरूर कुछ ड़ोपे एक और अमेरे चार ने चार रुपे बता लगा अठीड़ ड़ोपे अपर ँचा मुंबई से नहीं जाते लोग बहुता है एक सिंगल बल्ला बल्ला जो होता है किस चीज़ का बनता एक जैक्ली मुंग की ताल का कुछ और भी मिक्स करते हैं उसमें कि यह डालते हैं जीरा और हींग जीरा और हींग अच्छा मुंग की दाल का भल्ला ठीक है सिंगल बल्ला बनाना यह डाली इनोंने पापड़ी दही के साथ यह है इनकी आलू और इनका छोले और यह मसाला आपका जो है धर यह कचालू है कचालू वे डालते हैं कचालू मैंने बहुत कम देखे हैं दावले के दालते हुए काली मेश्यू के साथ गरम मसालिक मीड़ी चटनी कम खुद त्यार करते हुं यह हम खुद तया करते हैं सूबरे उट और ये गरम मसाले तयार है सारी पुराइन दिल्ली के महंगे मसाले है पुराइन दिल्ली के महंगे मसाले अच्छा ऐसा भी होता है तो ये आगए है संजेब भाया के दैवले कचालू वाले 35 साल पुरानी शौप है इनकी और दरिया गंज में एक्जेक्ट लोकेशन कौन सी है दरिया गंज में ये दरिया गंज के अंदर जनाब गोल्चा सिनिमा के पीछे वाली गली है शब्बरवाल होस्पिटल के सामने है डॉक्टर शब्बरवाल होस्पिटल है उसके सामने ही दुकान है इनकी छोटी सी है अब भीया खा के बताते हैं आपको कैसे हैं दाइबल्ले शाट बहुत लग रहा है एक दम फ्रेश बल्ला लग रहा है एक दम ठंडा चिल्ड है दही और उनकी चटनी यह लाल वाली वह पिक प्रॉपर कॉंबिनेशन बना रही है एक चाट का दाइबल्ले चाट बोलते रहें इसक तो बिल्कुल नपी तुली चीज डाली है मसाला भी हो चाए उपर से इन्होंने अपना जीरा डाला है उपर से जीरा बुनाओ डाला है और कचालू डाला है मतलब बहुत बढ़िया चाट डाइबल्ले की आपको जरूर पसंद आएगी हमारे कहने से संजय हलवाई के पास आप जरूर आए और एक्जक्ट लोकेशन डिस्क्रिप्शन में डाल दूगा साथ रुपए के दैवल्ले देते हैं टिक्की कितने हैं चाली रुपए प्लेट टिक्की सिंगल दो दो पीस बाइस आप तो हमारे जिसाब से एक नंबर दैवल्ला संजयाल राइका जल्दी से वीडियो को शेयर कर दिजिए और किसना कॉंटेंट आप देखने जाते हैं ज